हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, रक्षाबंधन का पर्व भाई बहन के प्रेम का प्रतीक है। रक्षाबंधन का पर्व हर साल सावन मास की पूर्णिमा तिथि के दिन मनाया जाता है। इस दिन बहनें अपने भाई की कलाई पर राखी बांधकर उनसे रक्षा का वचन मांगती है। ये पर्व भाई बहन के मजबूत संबंधों को दर्शाता है। साथ ही ये त्योहार भाई बहन के बीच प्यार और विश्वास को भी मजबूत करता है। आइए जानते हैं, इस साल कब मनाया जाएगा रक्षाबंधन का पर्व। दोस्तों, साल 2024 में रक्षाबंधन का त्योहार 19 अगस्त 2024 दिन सोमवार को मनाया जाएगा। साल 2024 में राखी पर भद्रा का साया रहने वाला है। तो राखी बांधने का समय कब से कब तक रहेगा, भद्रा काल कब से कब तक रहेगा, संपूर्ण जानकारी जानिए इस वीडियो में। राखी बांधने का शुभ मुहूर्त। दोस्तों, इस साल सावन पूर्णिमा तिथि 19 अगस्त को सुबह तीन बजकर चार मिनट पर आरंभ हो जाएगी और इसका समापन 19 अगस्त की रात ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर होगा। ऐसे में रक्षाबंधन का पर्व 19 अगस्त को मनाया जाएगा। दोस्तों 2024 में रक्षाबंधन पर राखी बांधने का शुभ मुहूर्त की बात करें तो इस साल 2024 में राखी बांधने का शुभ मुहूर्त दोपहर डेढ़ बजे से रात्रि नौ बज के सात मिनट तक रहेगा। इसके बाद दूसरा मुहूर्त दोपहर एक बज के बयालीस मिनट से शाम चार बज के उन्नीस मिनट तक रहने वाला है। रक्षाबंधन पर राखी बांधने का तीसरा या प्रदोष काल का मुहूर्त शाम छह बज के पचपन मिनट से रात नौ बज के सात मिनट तक रहेगा। भद्राकाल में क्यों नहीं बांधते राखी? दोस्तों, पौराणिक मान्यताओं के अनुसार भद्रा में राखी न बंधवाने की पीछे का कारण लंकापति रावण और उसकी बहन भद्रा से जुड़ा है। कहते हैं कि रावण ने भद्राकाल में अपनी बहन से राखी बंधवाई थी और एक साल के अंदर उसका विनाश हो गया था। इसलिए इस समय को छोड़कर ही बहनें अपने भाई को राखी बांधती हैं। वहीं ये भी कहा जाता है कि भद्रा शनि महाराज की बहन है। उन्हें ब्रह्माजी जी ने शाप दिया था कि जो भी व्यक्ति भद्रा में शुभ काम करेगा, उसका परिणाम अशुभ ही होगा। इसके अलावा राहुकाल में भी राखी नहीं बांधी जाती है। इस अवधि में न बांधे राखी। दोस्तों, इस साल रक्षाबंधन पर भद्रा का साया रहेगा। भद्रा पुंछ 19 अगस्त को सुबह नौ बजकर इक्यावन मिनट से दस बजकर तिरपन मिनट तक रहेगी। भद्रा मुख सुबह दस बजकर तिरपन मिनट से दोपहर बारह बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगी। भद्रा 19 अगस्त को सुबह पाँच बज के बावन मिनट से दोपहर एक बज के बत्तीस मिनट तक रहेगी।
रक्षाबंधन का इतिहास। दोस्तों, रक्षाबंधन मनाने का पर्व देवी देवताओं के काल से चला आ रहा है। एक कथा के अनुसार जब भगवान इंद्र पर दानव हावी हो गए थे तब उनकी पत्नी इंद्रानी बहुत परेशान हो गई थी। इंद्रानी ने बृहस्पति के कहे अनुसार इंद्र की कलाई पर एक रेशम का धागा मंत्र की शक्ति से बांध दिया। उस दिन सावन पूर्णिमा थी। इसके बाद युद्ध में देवताओं की जीत हुई। यही वजह है कि महिलाएं हर साल भाई की कलाई पर रक्षा सूत्र बांधकर उनके विजयश्री की कामना करती हैं। दोस्तों, वहीं दूसरी कथा के अनुसार महाभारत काल में जब शिशुपाल के युद्ध के समय भगवान कृष्ण की तर्जनी उंगली कट गई थी तब द्रौपदी ने अपनी साड़ी का पल्लू फाड़कर उनके हाथ पर बांध दिया था। इसके बाद भगवान कृष्ण ने उनकी रक्षा का वचन दिया था। अपने वचन के अनुसार भगवान कृष्ण ने ही चीरहरण के दौरान द्रौपदी की रक्षा की थी। ये न केवल भाई बहन के रिश्ते को मजबूती और नवीन ऊर्जा का संचार करता है, बल्कि ये सामाजिक, पारिवारिक प्रतिबद्धता और सभी को एक सूत्र में पिरोने का पर्व भी है। रक्षाबंधन पर राखी बांधने की विधि। दोस्तों, राखी बांधने से पहले बहनें भाई को माथे पर कुमकुम का तिलक और अक्षत जरूर लगाएं। भाइयों को इस दौरान सिर पर रुमाल रखना चाहिए। भाई इस बात का ध्यान रखें कि राखी को कभी भी खाली और खुले हाथों में न बंधवाएं। हमेशा हाथ में कुछ पैसे और अक्षत रखें और अपनी मुट्ठी बंद रखें। भाई को तिलक लगाकर उसके दाहिने हाथ में रक्षा सूत्र यानी कि राखी बांधें। राखी बांधने के बाद भाई की आरती उतारें। फिर भाई को मिठाई खिलाएं। अगर भाई आपसे बड़ा है तो चरण स्पर्श कर उसका आशीर्वाद ले। अगर बहन बड़ी हो तो भाई को चरण स्पर्श करना चाहिए। राखी बांधने के बाद भाई अपनी क्षमता अनुसार बहन को कुछ न कुछ उपहार में जरूर दे। बहन को खाली हाथ न रहने दे। ऐसा करने से लक्ष्मी नाराज होती है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। Please like, share, subscribe. Thank you.